हेलो दोस्तों तो वैर कैसा है तो वैस फिर से एक और वीडियो में आप लोग का बहुत बहुत स्वाग है तो वैस कुछ दिनों पहले मैंने रिव्यू किया था SP Pavilion Gaming Laptop जो Intel वाला वरियंट था i5 10th Gen और GTX 1650 Ti का ग्राफिक कार्ट था लेकिन उसके बाद भाई आप लोग की डिमांड पर हमें लाना पड़ा इसका एक और वरियंट जो है RTX 3050 वाला तो इसमें है आपका RTX 3050 144Hz का refresh rate डिस्प्ले का और Ryzen 7 का प्रोसेसर ये कुछ हाइलाइट्स है बाद में डिटेलने स्पिक्स के बारे में बात करेंगे लेकिन अगर ये laptop आप बाई करना चाहते हो गरा हैदरबाद में रहते हो कबसे तक मुटर विजिट करके ये laptop को बाई कर सकते हो तो वैसे आप देखो कि HP की website पर ये laptop को price 93,000 है बट ये laptop आपको वहाँ से 88,000 में पड़ जाएगर आप हमारे तुरू जाते हो तो जाओ भाई वहाँ से बाई करना अगर आप कहीं और भी location पे रहते हो तो दिस्क्रिशन में contact details दे दे रहा हूँ आप वहाँ से contact करके वहाँ भी मंगा सकते हो जहां रहते हो तो ठीक है ये laptop के बारे में बात करेंगे इसका design वगरा देखेंगे इतने सारी चीजे बात करेंगे इस laptop ग्राव में तो इस वीडियो को पूरा जरूर देखना आगाईस सो लेट्स कट स्टार्टे तो गईस कुछ इस तरह से आपको देखने को मिलता है HP Pavilion Gaming Laptop इसको जो model number है वो है 2076 तो ये model number से आप सर्च करोगे तो आसानी से आपको कहीं इस दिख सकते हो बूट करते ही HP का logo सामने आता है और नीचे हमारा purple color का single color backlit keyboard glow करता है इस तरह से दिखता है ये laptop अभी जो हमने Intel वाला review किया था उसमें और इसमें क्या difference है वो मैं अभी cover करूंगा बाद में लेकिन फिलहार्ट डिजाइन देखो तो भाई सानीक तरब से क पहले हम देख लेते हैं इसमें ports वगरा में क्या-क्या मिलते हैं तो राइट साइड में सबसे पहले हमको मिल जाता है एक HDMI का port उसके बाद हमें मिलता है एक USB 2.0 का port फिर मिलता है एक RJ45 का port विथ 2 LED इंडिकेटर फिर आपको मिलता है एक super speed USB Type-C का port and at last आपको मिलता है 3.5 mm क का port and full size का SD card का slot so इतनी सारी चीज़े आपको right side में मिलती है and left side में देखा जाए तो हमें मिल जाता है एक AC smart pin एक super speed USB Type-A का slot so बस इतनी सारी चीज़े आपको left side में मिलती है नो बात करते है specs की तो specification में सबसे पहले हम बात करेंगे processor की तो यहाँ पे आपको मिलता है AMD Ryzen 7 5800H का तो वैस यह CPU clockable है 4.4 GHz तक और इस CPU में आपको मिलता है 8 core and 16 threads and यह आता है 16 MB L3 cache memory के साथ में so now RAM की बात कर ले तो यहाँ पे आपको 16 GB RAM मिलती है DDR4 32 MHz तक की RAM मिलती है आपको दो memory slot है और दोनों ही occupied है 88 GB की दोनों में RAM लगी है जो की 16 GB total अभीस में लगी है बट यह expandable है 32 GB तक तो storage जो इसमें आपको मिलती है वो मिलती है 512 GB की PCIe NVMe M.2 SSD तो भाई SSD मिलती है पूरी 512 GB की और आपको अगर expand करना है तो यहाँ पे आपको HDD का भी अलग से slot मिल जागा है जिसमें आप जितनी मरजी उतनी HDD लगा के expand कर सकते हो ग्राफिक्स की बात करें तो आपको मिल जाता है NVIDIA का G4 RTX 3054 GB का GDDR6 dedicated GPU गेमिंग वगारा इसमें टेस्ट करेंगे हम देखेंगे RTX on करके gaming कैसी होती है डिस्प्ले के बारे में बात कर लेते हैं तो डिस्प्ले आपको 15.6 इंचेस का IPS Micro Edge Anti-glare डिस्प्ले मिलता है और डिस्प्ले का refresh rate 144 Hz का है और इसमें आपको 7 millisecond का response time मिलता है and 300 nits की brightness है ना बात करते हैं keyboard की तो देख सकते हो इसमें जो keyboard मिलता है वो full size single color backlit keyboard मिलता है purple color इसकी light है single color है बहुत सो लोग confused आते हैं कि भाई यह RGB है नहीं और RGB नहीं है सिर्फ purple color में ग्लो करता है and बात करूँ key travel की तो key travel भी ठीक ठाक सा है and now बात करूँ trackpad की not so big but gaming में अगर आप trackpad देखते हो तो भाई में को नहीं लगता कि साई चीज देखते हो उसके थमल्स का जो आर्किटेक्चर था जो जॉस्ट वगरा थे वो में को काफी अच्छे लगे थे पीछे की साइड में उसमें दो एक्साइड दिये गया थे फैन एकी था बड़िया था तो वह काफी बढ़िया था में को design भी अच्छा लग रहा था बट इसमें यार वै प्ले करके सुना देता हूं और आप लोग खुरी देख लो कि इसके पीकर्स की कॉलिटी कैसी है अब मैं इसमें एक वीडियो रिकॉर्ड कर लेता हूं तो अभी यह जो आउडियो और वीडियो देख रहा हो यह दोने रिकॉर्डटेड है एचप की यह डूटो टेक्नोलोजी वाले कैमरा से शेवं टॉन टीप का कैमरा है भाई तो ठीक ठाक सी कॉलिटी आपको मिल भी जाती है और आडियो आप सुनी सकते हो कैसी है और फैन चल रहा है रूम में तो तीन नंबर पर फैन चल रहा है दो लाइटेया एक इधर एक स चल जाएगा गेमिंग में 2-3 गेंटे बड़ी आराम से चल जाएगा अब डिपेंड करता है कि यार कितने हाई ग्राफिक डिमांड की आप गेमिंग करते हो अगर आप चार्जर को प्लक करके गेमिंग बगरा करोगे तो आपको बहुत ही अच्छी पावर मिलेगी तो यह तो आप सबस्क्राइख करते हैं और मं फॉर्ती दो मिल्या भी कि डियुक्त पर देखे लेते हैं सारी पर केरे लेटागा सब कर लेते हैं, on, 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 ठीक है, देख सकते हैं, एक तुम कॉंस्टेंट 140 का एक प्यसा आ रहा है, ठीक है, चलो जी, भाई, जीप्यू तो 50%, 60% शूपर जाही नी रहा है, भाई, सब क्या मक्खन गेम चल रहा है, मजा आ रहा है, बड़े दिनों बाद, ऐसे गेमिन करके, तो देखो, यहाँ पर मैंने बोला था न, थर्मल वाली बाद, देख सकते हो, अब यह टेंपरेचर कितना जा रहा है, अबे, शिट या, खटम, तो गईस, यह देखा अपने वैलरेंट का गेम प्ले, अब इसके बाद मैं आपको गेम प्ले दिखा देता हूँ, अब जी भाई, आगए अपने सरकारी गेम में, जीटिय फाइफ में, है न, हाँ भाई, इस गेम को सरकारी घोजित कर देना चाहिए, अच्छा खासा, इतने सालों से चल रहा है, क्या दिखकत है, बाकी सेटिंग यहाँ पर देख सकते हैं, 144Hz के रिफरेस रेट है, यहाँ यह प्रिसेट लगा हुआ है, नॉर्मल, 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 इसमों मैंने कोई भी चेंज़ेस फिलहाल तो नहीं किया है, आगे देखते हैं, चलो, देखते हैं, क्या बात है, एक सुस्तिक अच्छा जी, तो थोड़ा सेटिंग बढाते हैं, वाई जी, वेरी हाई पर कर लेता हूं, देखता हूं क्या रहता है, है न, अल्टरा पर तो नहीं, वेरी हाई पर करता हूं, तो यह गाईस, देख सकते हूं, अभी हम एक दम कॉंस्टेंट 144 हर्ट्स का फ्प्स हमें मिल रहा है, ले में सो यू दिस सेटिंग्स, यहां पर वेरी हाई, वेरी हाई पर सारी सेटिंग्स, अभी हमको पूरा पूरा 144 फ्प्स मिला, मतलब आप इस पे न, अल्टरा वी ख आगा, अभी हमस्टॉचॉचॉ नए अभी हमस्टॉचॉच भी हमस्टॉचॉचॉचॉचा लेपर गाईस सब्सक्राइब तो यह राको गेंपले पूरी मैक्सिम सेटिंग पर भी देख सकते हैं भाई साइबर पंक को और देख सकते हैं तो वेट ए सेकंड मैं भी और सेटिंग बढ़ाता हूं यह लो सेटिंग सेटिंग पर पर करते हैं थे कर लेते हैं है डेख सकते हो हाई करते ही सेवेंटी का एफपिस आ रहा है भी हमारा और जीप्यू तो 98% तक यूज होई जा रहा है और देख सकते हो और आण बेचर भी 88 डिग्री सेंटिग्रेट क्या वाद है खत्म ओके सो थोड़ा सा और सेटिंग बढ़ाते हैं सो गाइज अभी ना मैं क्या करता हूँ अल्टरा पे कर लेता हूँ सेटिंग्स को मेंस र्टी एक्स को अल्टरा पे कर लेता हूँ यह रहा अटी एक्स अल्टरा वाई इंदेग्र इंदेग्रा वाईemy आपका Tibet इंदेग्रा विप्ट वande इंदेग्री मक्त्धा तो गैस यह थी कुछ बात है HP Pavilion Ryzen 7 RTX 3050 वाले model के बारे में उमीद आपको समझ में आ गया होगा कि लेना चाहिए या नहीं अपना personal opinion बता हूं तो यार देखो मेरे साफ से यह laptop काफी बढ़ी है जिस प्राइज में आता है उस प्राइज में आपको 144 हट का refresh rate के साथ-साथ RTX 3050 का graphic card जैता है जिसमें आप काफी high level gaming का सकते हो लाज्ट टाइम से काफी मैं गेम वगर इसमें खेल ला हूं Cyberpunk काफी आगे तक मैंने खेल लिया इसमें अगर आप लेना चाहो तो ले सकते हो जैसा आपको convenient रहे और बात कर ले दें कुछ comms की तो देखो इसमें एक con ये है कि भाई इसका थोड़ा सा led flex वगर जैसा आपने देखा वैसा है keyboard flex भी है थोड़ा सा and next चीज की बात करो तो भाई इसका जो design है वो design अगर intel वाले की तरह होता न तो रिसेंटली मैंने review किया था अगर इसका design उसकी तरह होता तो भाई मैं इस पर फिदा हो जाता बहुत बढ़िया laptop यह रहा था क्योंकि इसका design मुझे काफी अच्छा लगा था गाईस देख सकते हो जैसा कि अब मुझे यह review laptop में बाई च्छेडने चाडने की इजाज़त है नहीं तो भाई मैं वो नहीं कर सकता है तो देख लो भाई तो यह कौन नहीं काउंट करना ओवरॉल मेरे साब से यह laptop काफी अच्छा है बाई करना चाहते हो तो थांग सब है आपने दोस्तों के साथ और 10 गेम हमारा गिवे चल रहा है डिस्क्रिप्स पर पार्टिसपेट कर सकते हो तो थांग यू सो मच पर वाचिक इट विए बाई एंड सी इन दे नेक्स वा